नमस्कार सातियों, एक बार फिर आप सभी का स्वागत है और हम चर्चा कर रहे थे लाश्ट के दो वीडियो से Udice Portal 2022 की एंट्री आपको किस प्रकार से करनी है और उसमें भी हम Student Module के बारे में बात कर रहे थे कि आपको किस तरह से Student का जो डाटा है वो आपको Udice Portal 2022 में किस तरह से Feed करना है और किस तरह से Update करना है तो लाश्ट की वीडियो में हमने देखा था कि किस तरह से आपको Login करना है Udice Portal पर और उसके बाद में दूसरी वीडियो में हमने देखा था कि आपको प्रतेक Student के पास कैसे पहुँचना है और उस Student की जो Profiles है वो किस तरह से आपको Update करनी है और साथ में हमने यह भी देखा था कि Student की जो General Profile है वो हमने कैसे Update करनी है इसके बाद में हम उस Student को हम पुने लेते हैं आज की वीडियो में और उसकी जो बाकी की जो Profiles है आपकी जो Enrollment Profile है और जो Student Facility है वो Profile आपको Update करनी है तो चलिए हम पुने है वहाँ पर पहुंच चुके हैं और यहाँ पर पुने है इस Student के सामने जो Enrollment Profile का जो आइकन है यह आइकन इस पर हम किलिक करते हैं जनरल Profile हमने कल Update की थी तो इस वाले आइकन पर आपको Green वाले टिक दिखाए देगा और आज हम जो आपकी Enrollment Profile है इस पर हम यहाँ किलिक करने वाले हैं तो जैसे हम यहाँ पर किलिक करेंगे तो आपके सामने इसकी जो Enrollment वाली जो Profile है Enrollment का जो Data है वो आपको यहाँ पर दिखाए देगा Admission Number in School में यह आपके Admission Date है और यह जो School Session वगेरा है वो सारी Detail आपको यहाँ पर देखनी है और Update करनी है चेक करते हुए आपको थोड़ा Scroll करते हुए नीचे चले जाना है Enrollment से Related और इस चातर के Exam से Related Last Year का जो Exam है वो आपको यहाँ पर दिखाए देगा Previous Year Result of Examination Previous Class का Result आपको यहाँ दिखाए देगा Promoted है और यह appeared हुआ है इसके बाद में जो Previous Class थी और थात गत्य सतर 21-22 में इस चातर ने जो percentage प्राप्त किती कक्षन 9 में वो percentage भी आपको यहाँ पर दिखाए देगी साला दरपन से यह data आपको फीच यहाँ पर दिखाए देगा और साथ में Previous Year की attendance भी आपको यहाँ पर दिखाए देगी अगर यह attendance ठीक है तो आपको इसको अपडेट कर देना है अगर यह कोई भी data ठीक नहीं है तो आप कुछ data यहाँ पर edit भी कर सकते हैं और इसके बाद में आपको यहाँ पर नीचे Save वाले बटन पर आ करके किलिक कर देना है जैसे आप Save वाले बटन पर किलिक करेंगे तो आपके सामने जो चीज टिक हो गई है वो आपकी बिल्कुल सही फिल हो चुकी है और जहाँ पर टिक नहीं हुआ है वो detail आपको एक बार पुने देखनी है तो यहाँ पर हमें class और section role number यहाँ पर इस student के feed करने है तो चलिए यहाँ पर एक अक्षा 10 है इस student के जो number है मैं एक dubby number आपको देख करके बताता हूँ और यहाँ पर आपको इसके role number है 2006 कुछ इस तरह से करके हम इसके role number यहाँ पर डाल देते हैं तो यह role number आपके यहाँ पर save हो चुके हैं और इसके बाद पुने हैं हम इस profile को save करके update करने कोश्टिश करते हैं और आप यहाँ पर देखेंगे कि इस student की जो enrollment का जो status है enrollment की जो profile है वो successfully update हो चुकी है और हमें यहाँ पर इसको next पर क्लिक कर देना है जैसे आप next पर क्लिक करेंगे तो फिर आपके सामने इस student की जो तीसरी number जो profile थी student facility वाली जो profile है वो profile आपके सामने इस तरह से open होगी जैसा कि आप screen पर देख सकते हैं और यहाँ पर आपको बारी बारी से check करते हुए चले जाना है facilities provided to the student for the year of filling data तो यहाँ पर आपको student की जो details है जो facility है वो इस profile में आपको update करनी है free textbook यहाँ पर student को मिलती है free uniform यहाँ पर मिलती है इसके अलावे भी कोई अगर चीज है तो आप आसानी से यहाँ पर टिक कर सकते हैं scholarship कितनी student को मिलती है previous academic year पिछले सत्र कितनी student को scholarship मिली है central scholarship मिली है या state scholarship मिली है वो scholarship आपको यहाँ पर select करते हुए आगे बढ़ते चले जाना है और इसके बाद में आपको नीचे पुने उसी तरह से save उपर आपको click कर देना है बारी बारी से इन डाटा को आपको check करते हुए चले जाना है और यहाँ पर last में आक करके आपको save उपर click कर देना है यहाँ आप save को option देखेंगे यह save वाले option पर आपको पुने क्लिक कर देना है हम click करते हैं यहाँ save वाले option पर यह save उपर click करना है जैसे आप save उपर click करेंगे तो आपकी जो facility डाटा saved success हुली यह डाटा भी आपका success हुली save हो चुका है